आज किस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप भी अपने messages में delivery report एक्टिवेट कर सकते हैं या फिर आपने किसी को भी message भेजा उसको कैसे पता करेगी आपका message बहुत चुका है या फिर deliver हो चुका है तो चलो वीडियो में बने रही है शुरू से लेकि लास त लिए को बएक मैसीज करता हूं जैसा कि यह वाला नमबर है मुझे यहां पर अभी मैसीज कर रहा है तो है यहां पर हाई करके मैसीज कर देता हूं अभी यहां पर मैस्ट जला गया पर क्लिक करना व ठीथình настоящ क करके यहां यहां पर delivery report जो है उसको ok कर सकते हैं यहां फिर आपने जो mobile की setting option में जाना है setting में जाने के बाद में यहां पर एक option देखने को मिलेगा application and permission यहां पर आपको क्लिक करना है और system app setting है यहां पर system app setting को खोलना है यहां पर आपको messages पर click करना है simply message पर click करेंगे तो यहां पर delivery report का option देखने को मिला है इसको यहां tick कर देना है इस तरह से देखिए आप जो delivery report है वो आप लेना चाहते है अपने mobile पर तो यहां पर tick कर देना है यदि नहीं चाहिए तो यहां पर उसको unhide कर देना है तो इस तरह कुर्ण और यहां पर मैं to do a Human 1 फोन में थो इसी चाहिए właśnie ऑप वी अहहां पर नीचे पोप-आप आजाएगा इस तरह से कि मैसिज डीधिशी डूपाई जो कॉंटक्ग्ट है उसको इभी यहां पर शोओ होगया कि उसके पास पॉंच चुक है तो इस तरह से आप आप भी अपने mobile phone में अपने जो messages में हैं उसमें delivery report एक्टिवेट कर सकते हैं I hope आपको वीडियो अच्छे लगे होगी अच्छे लगे तो प्लीज लाइक, share, subscribe, follow जो कीजिए Thanks for watching, मिलते के लिए उड़े तो तक के लिए, bye bye